नमस्कार दोस्तों, मैं सुमित मिश्रा स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का MJT Education में। दोस्तों, राहुल गांधी जी जो कि लीडर ऑफ अपोजिशन है आज के टाइम पर, ये अमेरिकी यात्रा पर गए थे अभी और America में इन्होंने बहुत सारे लोगों से मुलाकातें की। उसी में से एक व्यक्ति थी Ilhan Omar. Ilhan Omar कौन है जिसको लेकर के कहा जा रहा है, इन पर आरोप लगाए जा रहे हैं कि राहुल गांधी भारत विरोधी, देश विरोधी ताकतों से मुलाकात कर रहे हैं और इनको ऐसी क्या मजबूरी पड़ गई थी जिसको लेकर के Ilhan Omar से इनको मुलाकात करनी पड़ी। Ilhan Omar है कौन, इसको आज की वीडियो में जानेंगे। साथ ही साथ ये देश विरोधी कैसे कही जाती हैं इनको भी देखेंगे। और इसके अलावा राहुल गांधी जी ने America में जो जो भी बयान दिए हैं जिसको लेकर के देश भर में आज के टाइम पर काफी ज्यादा controversy चल रही है, उसको भी एक ही वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो सारी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको जो जरूरी है वो इसी वीडियो में मिल जाने वाला है, तो आप लोग जो है एंड तक देखिएगा वीडियो। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। आप देख पाओगे आज के टाइम पर इंडिया में जितने भी मीडिया हाउसेस हैं सब लोग इसको कवर कर रहे हैं कि Ilhan Omar से मीट किए हैं राहुल गांधी। यहाँ पर देखो, anti India US law maker Ilhan Omar से यहाँ पर मुलाकात हुई है इनकी और इसकी तस्वीरें भी वायरल चल रही हैं ट्विटर पर। इसके पीछे कारण ये है कि जब इन्होंने मुलाकात की, तस्वीरें बाहर आई, उसके बाद से ही बीजेपी वाले या फिर और भी जो एनडीए अलायंस के जो विरोधी अलायंस है यानी कि एनडीए अलायंस के हैं, वो लोग इनको लेकर के यहाँ पर बातचीत करने लगे कि ऐसी क्या मजबूरी पड़ गई कि जिसको लेकर के राहुल गांधी को इनसे मुलाकात करनी पड़ी। कांग्रेस पार्टी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पर भी पोस्ट करके ये जानकारियां दी कि वो किससे किससे वहां पर मुलाकात किए। तो यहाँ पर देखिए बहुत सारे कांग्रेसमैन के साथ वो मुलाकात किए हैं। देखो ये कांग्रेस दूसरा है, ये कांग्रेस भारत में कांग्रेस पार्टी को कह रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो कांग्रेसमैन की बात हो रही है ये एक्चुअली में वहां के संसद के पर्सन को की बात हो रही है America में। America में अमेरिकी संसद को कहते हैं कांग्रेस, जैसे अपने यहाँ संसद को पार्लियामेंट कहते हैं। और इसके दो हाउस होते हैं, अपर हाउस और लोअर हाउस। अपर हाउस होता है अपना राज्यसभा, लोअर हाउस होता है लोकसभा। ऐसे ही वहां पर संसद को कहते हैं कांग्रेस, और वहां का जो कांग्रेस है उसके भी दो हाउस हैं, एक है अपर हाउस और एक है लोअर हाउस। तो जो अपर हाउस है वो तो है सीनेट कहलाता है, वो सीनेट कहलाता है, और जो लोअर हाउस है वो है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। जैसे अपने यहाँ लोकसभा होता है वैसे वहाँ हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होता है। तो यानी कि अगर इसका कोई मेंबर होगा तो उसे हम लोग कांग्रेसमैन कह सकते हैं, यानी कि कांग्रेस का सदस्य कह सकते हैं। जैसे अपने यहाँ संसद के सदस्य को सांसद कहते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पर एक कांग्रेसमैन दिख रहा है। तो यहाँ पर इन्होंने कई सारे ऐसे कांग्रेसमैन से मुलाकातें की हैं जिसका नाम यहाँ पर लिखा हुआ है इन्होंने। इन्हीं में से एक कांग्रेस कांग्रेसमैन या कहें विमेन थी Ilhan Omar, यहाँ पर दिख रहा है। Ilhan Omar से भी इन्होंने मुलाकात की और यही Ilhan Omar जो हैं ये कई बार अपने बयानों से देश विरोधी, भारत विरोधी बयानों को लेकर के चर्चे में रही हैं और हमेशा anti India स्टेटमेंट देती रही हैं। कई कई मामलों पर ये इंडिया के अगेंस्ट अपना स्टैंड भी अपनाया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए राहुल गांधी जी हैं जो लीडर ऑफ अपोजिशन है आज के टाइम पर, और यहाँ पर ये जो दिख रही हैं ये हैं Ilhan Omar, ठीक है। तो वाशिंगटन डीसी में इन्होंने मुलाकात की अमेरिकी कांग्रेस के प्रतिनिधि मंडल से। रेबर्न हाउस में मुलाकात में भारत विरोधी बयान देने वाली Ilhan Omar भी शामिल थी।
अब बात करते हैं कि इसको लेकर के विरोध क्यों शुरू हुआ, क्यों अमित शाह जो कि गृह मंत्री जी हैं, इन्होंने कहा कि देश विरोधी बातें करना और देश को तोड़ने वाली ताकतों के साथ खड़े होना राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी की आदत सी बन गई है। ऐसा क्यों कहा गया, कारण समझिए। इसको जानने के लिए सबसे पहले आपको Ilhan Omar को समझना होगा, उन्होंने क्या-क्या ऐसे कारनामे किए हुए हैं जिसको लेकर के वो anti india कही जाती हैं। तो Ilhan Omar जो है ये बेसिकली सोमालियाई अमेरिकी राजनेता हैं, सोमालिया की मूल की अमेरिकी राजनेता हैं और जैसे कि मैंने आपको बताया कांग्रेस विमेन है। America के निचले सदन में ये चुनाव जीत करके आई थी 2019 में। अमेरिकी सांसद यानी कांग्रेस में पहुंचने वाली पहली दो मुस्लिम महिला सांसदों में से एक है। इनका परिवार उन्नीस सौ इक्यानवे में America आ गया था सोमालिया छोड़ करके, क्योंकि वहां पर गृह युद्ध चल रहा था। Ilhan Omar साथियों पिछली साल ये पाकिस्तान दौरे पर गई हुई थी। पाकिस्तान दौरे पर जाकर के ये शहबाज शरीफ से मुलाकात की थी, इमरान खान से इन्होंने मुलाकात करी थी। इसके बाद ये पाकिस्तान जाने के बाद पीओके चली गई थी और इसी बात को लेकर के भारत ने कड़ी नाराजगी जाहिर की थी। यहाँ पर देखिए ये जाकर के फोटो भी पोस्ट की थी, फोटो खिंचवा करके। ये पीओके में एक ब्रिज है, वहां पर जाकर के इन्होंने फोटो खिंचवाई थी। देखिए इस ब्रिज के उस पार इंडिया है और इस पार जो है कश्मीर है। और फिर पीओके को लेकर के बहुत सारे इन्होंने बयान भी दिए थे और वहां पर जो आ, कह सकते हैं government of Azad Jammu and Kashmir है, जो वो वाला इलाका है जिसको पाकिस्तान कहता है कि ये अलग ही एक टेरिटरी बना हुआ है, उसका भी ऑफिशियल ट्विटर का एक ट्वीट आया हुआ था। उसके बाद देखिए 21/4/2022 को इन्होंने भी ये बात बताई थी कि Ilhan Omar यहाँ पर आई हुई थी और इन्होंने भारत को लेकर के कई सारे बयान दिए थे, पीओके को पाकिस्तान का हिस्सा बताया था। तो अब इसको लेकर के भारत ने कड़ा विरोध भी जाहिर किया था। इसके अलावा और भी कई मंचों पर, कई प्लेटफॉर्म पर भारत विरोधी ये बयान दे चुकी हैं, कई बार भारत का विरोध कर चुकी हैं। देखिए पीओके को पाकिस्तान का हिस्सा बताई थी, 2022 में पाकिस्तान का दौरा की थी, फंडिंग इसकी पाकिस्तान सरकार ने की थी। अब यही पे बात हुई, पाकिस्तान आई थी ये पाकिस्तान की फंडिंग पर, और उसके बाद ये पीओके चली गई थी और पीओके में जाकर के वो देश विरोधी बयान दी थी भारत के खिलाफ। फिर पूर्व प्रधानमंत्री वगैरह से ये मिली थी। पीओके के दौरे को ओछी राजनीति भारत ने यहाँ पर बताया था। इसके अलावा पिछले वर्ष सितंबर में ये खालिस्तानी आतंकवादी हरदीप सिंह निज्जर की जो हत्या हुई थी, तो उसको लेकर के भी ये अमेरिकी संसद में भारत की संलिप्तता को लेकर के पूर्ण समर्थन दिया था कनाडा का। आपको अगर याद हो तो जो हरदीप सिंह निज्जर है, इसकी जब हत्या हुई थी तो कनाडा ने यह आरोप लगाया था कि भारत के जो एजेंट्स हैं, रॉ एजेंट हैं, इन्होंने इसको मारा है और इसको लेकर के जांच भी करी जाएगी। तो America ने भी इसको लेकर के भारत को कहा था कि भाई देखो इसको जांच करवाओ अच्छे तरीके से, और us के डेजिग्नेट वगैरह भी भारत में आए थे। तो यहाँ पर भारतीय संलिप्तता की कनाडा की जांच में America का पूर्ण समर्थन करने का आग्रह किया था और साथ ही साथ इन्होंने कहा था कड़ी जांच होनी चाहिए। यही थी जो पुरजोर तरीके से आवाज उठा रही थी। अमेरिकी कांग्रेस के संयुक्त सत्र में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संबोधन जब था तो उस दौरान इन्होंने बहिष्कार किया था। pm modi जब गए थे और कांग्रेस में, वहां के कांग्रेस में जब बयान दे रहे थे संयुक्त सत्र में, तो उसमें इन्होंने ये उन उन ऐसे कांग्रेस लीडर्स में शामिल थी जिन्होंने इसका बहिष्कार किया था, मतलब यहाँ पर शामिल नहीं थी। और साथ ही साथ pm modi पर इन्होंने धार्मिक अल्पसंख्यकों का दमन करने का भी आरोप लगाया हुआ था। इसी बात को लेकर के इन्हीं सब कारनामों की वजह से इनको anti india कहा जाता है। और अभी राहुल गांधी जी जब वहां पर ये मीटिंग्स कर रहे थे ऐसे कांग्रेस पर्सन्स के साथ, तो इसमें ये भी शामिल थी जिसको लेकर के विवाद चल रहा है। अच्छा, ये तो एक विवाद का कारण हुआ। इसके अलावा अभी राहुल गांधी जी ने वहां पर जब जगह-जगह संबोधन किया तो उसमें कुछ बयान भी दिए हैं जिसको लेकर के अलग-अलग बयानों को लेकर के भी चर्चा चल रही है और देश भर में काफी ज्यादा controversy उठी हुई है। तो इसको अब एक-एक करके देखते हैं। यहाँ पर देखिए, इन्होंने बिजनेस सेक्टर को लेकर के कहा कि भारत में बिजनेस लीडर की लिस्ट अगर देखें तो मुझे लगता है कि टॉप 200 में से एक ओबीसी है, जबकि भारत में ओबीसी 50% है और हम इस बीमारी का इलाज नहीं कर रहे हैं। ये दिया इन्होंने बयान। इसके अलावा और भी ऐसे बहुत सारे बयान दिए, जैसे आरक्षण को खत्म करने का अभी सही समय नहीं है, ये इन्होंने कहा। जब इनसे आरक्षण को खत्म करने को लेकर के सवाल पूछा गया तब इन्होंने कहा कि आरक्षण खत्म करने का अभी सही समय नहीं है, कांग्रेस आरक्षण खत्म करने के बारे में तब सोचेगी जब सही समय होगा। अब इसी बात को लेकर के मीडिया में बातें चलने लगी, उठने लगी और मायावती जी का भी ट्वीट आया, जो कि बीएसपी बहुजन समाजवादी पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष भी हैं और मेन लीडर हैं। तो उन्होंने इस बयान को लेकर के कड़ी आलोचना की और इन्होंने कहा कि कांग्रेस की तो हमेशा से ही ये मंशा रही है कि आरक्षण को खत्म किया जाए। यानी बात यहाँ पर ला दिया गया कि आरक्षण को खत्म करना चाहती है कांग्रेस सरकार। देखिए, मैं यहाँ पर उनके बयानों को दिखा दे रहा हूँ आपको। अब ये मैं आपके ऊपर छोड़ दे रहा हूं कि आप किस प्रकार से इसको लेते हैं, किस प्रकार से इसको सोचते हैं। ठीक है, मैं एक एक बार सब शब्दशः उनके बयानों को यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ। जब आप वित्तीय आंकड़ों को देखते हैं तो आदिवासियों को 100 रुपए में से 10 पैसे मिलते हैं, दलितों को 100 रुपए में से पांच पैसे मिलते, पांच रुपए मिलते हैं, शायद यहाँ रुपए होना चाहिए था, और ओबीसी को भी लगभग इतनी ही रकम मिलती है। जातिगत जनगणना को लेकर के जब इनसे सवाल पूछा गया तो इन्होंने कहा कि जातिगत जनगणना बहुत ज्यादा जरूरी है। भारत के दलित, ओबीसी, आदिवासी, इनको उनका हक नहीं मिल पा रहा है। देश के 90% आबादी वाले ओबीसी, दलित और आदिवासी इस खेल में ही है ही नहीं। जातिगत जनगणना या जानने का आसान तरीका है कि निचली जातियां, पिछड़ी जातियां और दलित किस स्थिति में हैं। तो ये जातिगत जनगणना को लेकर के इनके बयान थे। इसके बाद समान नागरिक संहिता को लेकर के इनका जो बयान है उसको देखिए। इन्होंने कहा कि यूसीसी पर अभी टिप्पणी नहीं करेंगे, ठीक है ना। हम समान नागरिक संहिता यानी यूसीसी पर अभी तभी कुछ कहेंगे जब पता चलेगा कि बीजेपी का प्रस्ताव क्या है, क्योंकि अभी बीजेपी ने इसको लेकर के बिल प्रस्तुत किया नहीं है और इसे अभी हमने देखा नहीं है, हमें नहीं पता कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं, हमारे लिए इस पर टिप्पणी करने का अभी कोई मतलब नहीं है। मतलब इनका कहना यह है कि जब वो बिल लाएंगे, प्रस्ताव लाएंगे कि क्या-क्या इसके तहत होगा यूसीसी के तहत, तभी हम इस पर कोई बयान देंगे, अभी नहीं देंगे। निष्पक्ष चुनाव होते तो बीजेपी 246 के करीब भी नहीं होती, इन्होंने ये आरोप लगाए।
कि एजुकेशन सिस्टम पर आरएसएस का पूरा कब्जा है, मीडिया और जांच एजेंसियों पर उनका कब्जा है। इस हिसाब से निष्पक्ष तरीके से चुनाव नहीं हुए थे, नहीं तो अगर निष्पक्ष तरीके से चुनाव होते तो बीजेपी 246 भी सीट नहीं पहुंचती। हालांकि 240 बीजेपी जो है वो पहुंची थी। मैंने संविधान को सामने रखना शुरू किया, लोगों ने समझा कि जो संविधान की रक्षा कर रहे हैं और जो इसे नष्ट करना चाहते हैं ये उनके बीच की लड़ाई है। इसी वजह से यहाँ पर इस बार कम सीटें उनकी आई। तो ये इनका इस पर लेकर के बयान था। ऐसे ही भारत चीन मामले पर उन्होंने बयान दिया। इन्होंने कहा कि भारत में चीन का कब्जा बढ़ रहा है, चीनी सैनिकों ने लद्दाख में दिल्ली के आकार की जमीन पर कब्जा कर रखा है। यह एक आपदा है, मीडिया इसके बारे में कुछ लिखना ही नहीं चाहती है, बात नहीं करना चाहती है। चीन की बढ़ती शक्ति पर इन्होंने कहा कि पहले पश्चिमी देश, अमेरिका, यूरोप और भारत जो हैं ये उत्पादक हुआ करते थे, लेकिन फिर हमने उत्पादन करना बंद करने का फैसला लिया और फिर इसे चीन को सौंप दिया। अब चीन प्रोडक्शन कर रहा है, भारत जैसे देश मैन्युफैक्चरिंग की उपेक्षा कर रहे हैं और सर्विस सेक्टर पर ज्यादा फोकस कर रहे हैं। मतलब है कि भारत अपने लोगों के लिए पर्याप्त रोजगार के अवसर नहीं प्रदान कर सक रहा है। तो ये कुछ इनके बयान थे। अब मैं फिर से बता रहा हूं आपको, ये राजनीतिक क्योंकि मामला है तो इसमें सबका सबकी विचारधारा अलग होती है, सबकी सोच अलग अलग होती है, इसलिए ये मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूं कि क्या आपको सही लगता है, क्या गलत लगता है, ये आप अपने हिसाब से लीजिएगा। यहाँ पर जो जो भी चीज़ें थी मैंने आपको Ilham Omar के बारे में बता दिया कि क्यों वो चर्चे में है और क्या उन्होंने पिछले क्या क्या मतलब कारनामे किए हुए हैं जिस वजह से anti india कही जाती हैं। इसके अलावा राहुल गांधी जी की जो अमेरिका विजिट थी उस पर भी मैंने उनके बयानों को भी बता दिया जिसको लेकर के controversy चल रही है। अब कभी-कभी क्या होता है, कुछ बयानों को तोड़ मरोड़ करके पेश किया जाता है तो उससे भी अलग संदेश जाता है। इसीलिए मैंने कोशिश किया कि शब्दशः आपके पास सामने रखा जाए बयानों को, ठीक है, जिससे आपको सही और जरिए सटीक जानकारी मिल सके। वीडियो आपको पसंद आई है तो एक रिक्वेस्ट है आपसे, यहाँ तक अगर आप देखते हुए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, ऐसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आपके सामने लाता रहता हूँ अक्सर। चलिए, इसके अलावा अगर आप किसी एग्जाम वगैरह की तैयारी कर रहे हो तो आप एमजेटी ऐप से पढ़ाई कर सकते हो। एमजेटी ऐप पर बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पर आपको वीडियो कोर्सेज वगैरह प्रोवाइड किए जाते हैं, वहां से आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर सकते हो। तमाम प्रकार के गवर्नमेंट एग्जाम्स की आप बेहतर सिलेक्शन के लिए प्रिपेयर कर सकते हो। इसके अलावा हमारे ई बुक्स वगैरह भी आती हैं, करंट अफेयर की मंथली मैगजीन वगैरह, इनको भी आप ले सकते हो ई बुक सेक्शन में जाकर। सारा कुछ आपको एमजेटी ऐप पर मिल जाएगा, तो MJT app Google Play Store से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। Thank you so much, मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।